Hello and welcome to my YouTube channel. तो लास्ट लेक्चर में जब मैंने LCR सर्किट पढ़ाया था तो मैंने तीन कंडीशंस ली थी, ठीक है। पहली कंडीशन क्या थी मेरी कि V naught L is greater than V V naught C. Second condition क्या थी मेरी, V naught L less than V naught C. And third condition क्या थी मेरी, V naught L equals to V naught C, ठीक है। जैसे मैं दिखा दूँ, ओके, तो मैंने यहाँ बताया था कि जब V naught L equals to V naught C हो जाए या फिर X L equals to X C, कैसे बताया था, वी नॉट एल क्या होता है, I naught into X L equals to I naught into X C, तो X L equals to X C हो जाए तो इस कंडीशन में कंडीशन कैसी होती है, ये रेजोनेंस कंडीशन होती है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाता है, जो इम्पीडेंस होता है वो जेड, जो जेड, जेड होता है, इम्पीडेंस होता है वो आर के बराबर आ जाता है, ठीक है। तो वही आज हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे, resonance condition in LCR circuit, इसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। मैंने फिर से एक LCR सर्किट ले लिया, ठीक है। यहाँ पर वोल्टेज मैंने सोर्स वोल्टेज कितना दे दिया, E equals to E naught sine omega T, clear है इतना। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने जैसे मैं डायग्राम बना दूँ, ऊपर क्या होता था एक्सएल होता था, नीचे क्या होता था एक्सी होता था, और इधर क्या होता था आर होता था, करंट भी इधर ही रहता था। इतना क्लियर है। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि XL equals to at resonance condition मैंने क्या बोला, एक्सएल इक्वल्स टू क्या होता है एक्सी होता है, XL equals to XC, तो जेड की वैल्यू क्या होगी, जेड होता है हमारा under root R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर, या एक्सएल माइनस एक्सी लिखो या एक्सी माइनस एक्सएल लिखो, इनका डिफरेंस बोल दिया करो, इनका डिफरेंस करना हमको, ठीक है। अब ये दोनों सेम है तो इनका डिफरेंस कितना आएगा, जीरो आएगा, तो जेड कितना हो जाएगा हमारा अंडर रूट आर स्क्वायर, ठीक है। तो जेड कितना हो जाएगा हमारा आर, क्लियर इतना। अच्छा ये जेड जो होगा ये मिनिमम होगा एट रेजोनेंस कंडीशन, क्यों? <clears throat> पहले क्या था, आर में समथिंग ऐड हो रहा था, ठीक है, आर में कुछ ऐड हो रहा था, अब ये पूरा कंप्लीट जीरो हो गया तो मतलब क्या हो गया, ये जेड इस रेजोनेंस कंडीशन में जेड क्या होता है, मिनिमम होता है, इंपिडेंस क्या होता है, मिनिमम होता है। इतना क्लियर है, ऑल राइट। देन करंट की इक्वेशन क्या थी, जो मैक्सिमम जो सॉरी पीक करंट था वो क्या होता था, आई नॉट इक्वल्स टू क्या होता था, ई नॉट बाई जेड, या वी नॉट बोल दो, ई नॉट बोलो या वी नॉट बोलो। अब यहाँ जेड क्या हो गया, आर हो गया, तो आई नॉट क्या हो गया, E naught by Z. Z क्या होता था, जेड इंपिडेंस होता था। अब इंपिडेंस की वैल्यू क्या थी, R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर अंडर रूट, ठीक है। अब जेड की वैल्यू अगर मैक्सिमम है, सॉरी जेड की वैल्यू अगर मिनिमम है, जेड मिनिमम है, तो आई क्या होगा, आई हमारा मैक्सिमम होगा। तो at resonance condition current flowing through the, जो पीक वैल्यू होगी करंट की वो क्या होगी, मैक्सिमम होगी, ठीक है। जो पीक वैल्यू होगी करंट की वो मैक्सिमम होगी। इतना क्लियर है। अच्छा हमने यहाँ पर क्या देखा कि XL equals to XC है, तो एक्सएल की वैल्यू क्या होती है, ओमेगा एल, एक्सी क्या होता है, one upon omega C. Clear है इतना। ओमेगा इधर ले आओ, इसको मैं बोल रहा हूँ रेजोनेंस कंडीशन पे एक ओमेगा है जिसको मैं ओमेगा नॉट बोल दे रहा हूँ सपोज, ठीक है। तो omega naught square equals to क्या हो जाएगा, वन बाई एल सी।
ओमेगा क्या होता है, टू पाई एफ नॉट, पहले यही लिख लो, ओमेगा नॉट क्या हो जाएगा, one by under root L C, ठीक है। अब ओमेगा नॉट क्या होता है, टू पाई एफ होगा, टू पाई एफ नॉट बोल दो, ये तो एंगुलर, ये तो क्या हो गया, resonant frequency, sorry angular frequency हो गई, ठीक है, ये क्या हो गई, एंगुलर फ्रीक्वेंसी। अब हम देखेंगे टू पाई एफ नॉट इसको to one by under root L C, तो एफ नॉट हो जाएगा one by two pi under root L C. इसको हम क्या बोलते हैं, रेजोनेंट, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी आएगी, one by two pi under root L C, ठीक। अच्छा बताओ, अब जब हमारा एक्सएल आपस में कट गया, एक्सएल और एक्ससी आपस में चले गए, ठीक है। अच्छा जो वी होता था हमारा, जो नेट वोल्टेज होता था we not, वो तीनों का V L, V naught L, V naught C और we not are का तीनों का फेजर सम होता था, लेकिन V naught L equals to V naught C हो गया, तो प्योर सर्किट कैसा हो गया, ज-, जो हमारा इंपिडेंस आ रहा है वो किसके बराबर आ रहा है, आर के बराबर आ रहा है, तो सर्किट कैसा हो गया हमारा, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट हो गया, ठीक है। सर्किट हमारा कैसा बचा, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट की तरह बिहेव करेगा पूरा, ठीक है। और प्योरली रेजिस्टिव सर्किट में क्या होता था, जो पीक, जो नेट वोल्टेज आता था वो क्या होता था, प्योरली रेजिस्टिव में क्या होगा, नेट वोल्टेज क्या होगा, वो रेजिस्टेंस के साथ फेज में होगा, सॉरी नेट करंट होगा वो वोल्टेज के साथ क्या होगा, फेज में होगा। रेजिस्टेंस में क्या, प्योरली रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस सर्किट में यही तो होता था कि जो करंट होता था वो वोल्टेज के साथ सेम में फेज में होता था, ठीक है। मतलब करंट का जो फेज होगा वही वोल्टेज का फेज होगा। अब यहाँ वोल्टेज का फेज दिया हुआ कितना, साइन ओमेगा टी, तो करंट का भी फेज क्या होगा, साइन ओमेगा टी, ठीक है, ओमेगा टी, ठीक है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ, I equals to I naught sine omega T, बोलो ये लिख सकता हूँ, क्योंकि हमारा गिवन है E equals to E naught sine omega T, क्योंकि सेम फेज में, क्योंकि ये प्योरली रेजिस्टिव सर्किट की तरह वर्क कर रहा है, और प्योरली रेजिस्टिव सर्किट में होता ही है कि करंट और वोल्टेज के बीच में कोई भी फेज डिफरेंस नहीं होता, तो इसलिए मैंने जैसे जैसे हमारी वोल्टेज की इक्वेशन लिखी थी मैंने वैसे ही करंट की इक्वेशन लिख दी। इतना क्लियर हुआ। चलिए अब इसको ग्राफिकली अगर समझें तो कैसे समझेंगे, हमारा, हमें मालूम है एक्सएल की वैल्यू क्या होती है, ओमेगा इंटू एल, ठीक है। एक्सएल की वैल्यू क्या होती है, two pi F naught into L, ठीक है। अगर मैं ग्राफ बनाऊं, एक ग्राफ ले लूं, इधर मैं एफ ले लूं इस एक्स एक्सिस पे, और वाई एक्सिस पे मैं क्या ले लूं, एक्सएल ले लूं, ठीक है, वाई एक्सिस पे मैं एक्सएल ले लूं, ठीक है। यहाँ क्या होगा, हमारा जो एक्सएल है और एफ, एफ, सॉरी एक्सएल जो है वो एफ पे क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। एक्सएल जो है वो एफ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, टू पाई एफ एल लिखो अभी, ठीक है। एक्सएल जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, अच्छा यहाँ मैंने एफ नॉट नहीं लिखा क्योंकि अभी मैं, अभी मैं, अभी मैं रेजोनेंस कंडीशन नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है। अभी मैंने कोई रेजोनेंस कंडीशन नहीं बोली, अभी मैं जनरल सी बात कर रहा हूँ कि एक्सएल की वैल्यू होती है टू ओमेगा एल, ओमेगा होता है two pi F into L हो जाएगा, ठीक है। तो जनरल सी बात है कि जो एक्सएल है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है, एफ, तो इक्वेशन कैसे आएगी, स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो नॉर्मल सी ये आ जाएगी, ठीक है।
ये हो जाएगा एक्सएल के लिए। अगर एक्ससी के लिए देखें तो एक्ससी क्या होता है, वन अपॉन ओमेगा सी, तो एक्ससी क्या हो जाएगा one upon two pi F C, मतलब क्या XC inversely proportional to frequency है। तो इसका ग्राफ कैसा होगा, हाइपरबोलिक ग्राफ होगा। कैसे होगा, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से ग्राफ होगा। ये किसका होगा, एक्ससी का ग्राफ होगा। अब आर की बात करें तो क्या आर, आर डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी पे? आर किसी चीज पे डिपेंड नहीं करता, आर फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता ही नहीं। आर की वैल्यू क्या होगी, एफ के रिस्पेक्ट में कांस्टेंट होगी। सपोज आर की वैल्यू ये कांस्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ देखो ये एक्सएल एक्ससी है, ये एक्सएल है, दोनों की वैल्यू कहाँ पर सेम हो रही है, यहाँ पर सेम हो रही है। इस पोजीशन पे फ्रीक्वेंसी क्या होगी, एफ नॉट होगी। यही क्या है हमारी रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। जहां पर दोनों कट कर रहे हैं और दोनों कट कर रहे हैं मतलब क्या है, दोनों की वैल्यू सेम है, XL equals to XC, ठीक है। दोनों की वैल्यू यहाँ पर क्या है, सेम है, तो XL equals to XC. तो यहाँ पर ये जो फ्रीक्वेंसी होगी इसको क्या कहेंगे हम, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी कहेंगे। क्लियर है इतना? अब अच्छा जेड के लिए ग्राफ देखो, जेड क्या होता था, under root R square plus XL, difference लिखना, ठीक है, एक्सएल एक्ससी का स्क्वायर, एक्सएल माइनस एक्ससी का होल स्क्वायर या एक्ससी माइनस एक्सएल का होल स्क्वायर, या फिर बोलो difference between XL XC whole square, ठीक है। तो जेड हो जाएगा under root R square plus XL क्या होता था, ओमेगा इंटू एल, ठीक है, एक्ससी क्या होता था, वन अपॉन ओमेगा सी, ठीक है। इसको मैं फर्दर लिखूंगा तो इस तरीके से लिख सकता हूँ, आर स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा टू पाई एफ एल, अब one upon two pi F C, ठीक है, इसका होल स्क्वायर। अब यहाँ देखो, अब मुझे ग्राफ बनाना है जेड और एफ में, इंपिडेंस और फ्रीक्वेंसी में, ठीक है। तो मैं यहाँ ले लेता हूँ एक्स वाई एक्सिस पे ले लेता हूँ जेड और इस पे ले लेता हूँ फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो ग्राफ कैसे बनेगा, यहाँ ध्यान से देखना। अगर मैं एफ की वैल्यू बहुत ज़्यादा रख दूँ, एफ की वैल्यू अगर मैं बहुत ज़्यादा रख दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, ये बहुत कम हो जाएगा, वन अपॉन एफ, तो एफ की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, क्या बचेगा, लगभग जीरो बचेगा, ठीक है। ये वैल्यू बहुत कम बचेगी, बोलो ये वैल्यू बहुत कम बचेगी, ठीक है। लेकिन ये क्या होगा, ये तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो समथिंग प्लस ज़्यादा का होल स्क्वायर, ठीक है, तो कुछ वैल्यू ज़्यादा आएगी। सपोज ज़्यादा आ रही है यहाँ कुछ, सब पह-, पहले एक और कंडीशन ले लो। सपोज मैं एफ की वैल्यू बहुत कम रख दे रहा हूँ, एफ की वैल्यू मैंने बहुत कम रख दी, तो ये क्या होगा, ये तो बिल्कुल ही कम हो जाएगी। लेकिन ये वन अपॉन वैल्यू कम होगी, तो वन अपॉन वैल्यू कम जब नीचे रहती है तो मैक्सिमम वैल्यू आती है, ठीक है। तो रेज-, रे-, जो जेड की वैल्यू होगी, जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू बहुत कम है तो जेड की वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी, तो जेड की वैल्यू मैंने ज़्यादा कर दी, ठीक है, इतना क्लियर हुआ। अब मैंने क्या किया, जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू बहुत बढ़ा दी तो ये वैल्यू कम होगी, लेकिन ये बहुत ज़्यादा होगी, तब भी फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या होगी, बहुत ज़्यादा होगी, यहाँ बना दी कहीं, क्लियर है इतना। लेकिन हमने देख लिया है कि जब एफ की वैल्यू ज़्यादा है तो जेड की वैल्यू भी ज़्यादा है, जब एफ की वैल्यू कम है तो जेड की वैल्यू कम है, ज़्यादा है, तब भी ज़्यादा है, ठीक है। लेकिन जब रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी की कंडीशन थी वहाँ जेड की वैल्यू क्या आ रही थी, मिनिमम आ रही थी। तो ग्राफ कैसे बनेगा, यहाँ ज़्यादा यहाँ ज़्यादा, तो बीच में कहीं मिनिमम लाई करेगा, बोलो यहाँ लाई करेगा। तो इस पोजीशन पे हमारा जेड क्या होगा, मिनिमम होगा, यही रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी होगी एफ नॉट, जहां पर जेड हमारा मिनिमम हो रहा है। क्लियर है इतना? अब आई नॉट की बात करें, पीक वैल्यू की, आई नॉट और एफ के बीच में अगर ग्राफ बनाओ तो आई नॉट की वैल्यू क्या थी, E naught by Z, E naught तो कांस्टेंट है, जेड बताओ, जेड जब मैक्सिमम तो करंट मिनिमम, जेड जब मिनिमम तो करंट मैक्सिमम, ठीक है। तो ऊपर से लिंक कर लो ग्राफ को, देखो अगर जेड यहाँ पर ज़्यादा है तो करंट यहाँ पर क्या होगा, कम होगा, क्योंकि जेड की वैल्यू जब ज़्यादा होगी तो करंट की वैल्यू कम होगी। जेड यहाँ पर भी ज़्यादा है तो करंट की वैल्यू क्या होगी, कम होगी। लेकिन जेड यहाँ पर कम है तो करंट की वैल्यू क्या होगी, मैक्सिमम होगी। तो ग्राफ कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। तो ये जो पॉइंट होगा ये क्या होगा, आई not max होगा। मैक्सिमम करंट फ्लो होता है रेजोनेंस कंडीशन पे, मैक्सिमम करंट, ठीक है। रेजोनेंस कंडीशन पे करंट जो फ्लो होता है वो हमारा मैक्सिमम होता है। अच्छा एक चीज बताओ, जब रेजोनेंस कंडीशन है तो फेज डिफरेंस क्या होगा? तो सोचने की जरूरत नहीं है, हमको क्या दिख रहा है कि रेजोनेंस कंडीशन पे सर्किट कैसे बिहेव कर रहा है, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है। और हमने अभी देख भी लिया कि रेजिस्टिव सर्किट में क्या होता है, वोल्टेज और करंट दोनों सेम फेज में लाई करते हैं, सेम फेज में चलते हैं, ठीक है। उनके बीच में फेज डिफरेंस कितना होता है, जीरो होता है। या फिर देख लो, हमने देखा रेजोनेंस कंडीशन में XL equals to XC होता है और टेन फाइव क्या होता है, XL minus XC upon R होता है, और XL minus XC zero हो गया तो tan phi equals to zero, phi equals to क्या हो जाएगा, जीरो। तो फेज डिफरेंस यहाँ से भी हमारा क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो कैसे भी चेक कर सकते हैं, क्लियर है इतना, ठीक। अब एक और चीज यहाँ देख लेना, जैसे आई नॉट लिखा ई नॉट बाई जेड, और जेड की वैल्यू क्या है वैसे, E naught by R, Z की वैल्यू क्या है, ई नॉट बाई आर. ये मैक्सिमम वैल्यू है। जब आई नॉट की मैक्सिमम कब वैल्यू है, जब जेड की वैल्यू क्या है, आर के बराबर है, तभी तो मैक्सिमम वैल्यू आ रही है, जेड की वैल्यू जब आर के बराबर है। अब मैं आई नॉट मैक्स की वैल्यू चेंज कर सकता हूँ, कैसे चेंज कर सकता हूँ? अगर सपोज मैं आर तो किसी पे डिपेंड कर नहीं रहा, अगर मैं आर की वैल्यू टू आर ले लूँ तो ये ग्राफ कैसा हो जाएगा, ग्राफ कुछ नीचे शिफ्ट हो जाएगा। जैसे अगर ग्राफ पहले ऐसा था तो अब ऐसा हो जाएगा, मैक्सिमम वैल्यू कम आएगी, ठीक है। अगर मैं जेड की आर की वैल्यू फोर आर ले लूँ, आर की जगह मैं फोर आर शिफ्ट कर दूं तो I max की वैल्यू और कम हो जाएगी, कुछ इस तरीके से हो जाएगी। बोलो, तो I max की वैल्यू मैं कम कर सकता हूँ, कैसे? By changing the value of resistance. All right, चलिए बेसिक से पॉइंट्स है वो भी देख लेते हैं कि जब रेजोनेंस रेजोनेंट कंडीशन आ जाती है तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी जो है एफ नॉट का फॉर्मूला क्या है, one upon two pi under root L C, ठीक है। इसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं, मतलब एफ नॉट की वैल्यू हम चेंज कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अगर मैं एल की वैल्यू चेंज करूं और सी की वैल्यू चेंज करूं, दोनों में से किसी की भी वैल्यू चेंज करूं तो ये एफ नॉट क्या करेगा, वेरी करेगा, एफ नॉट की वैल्यू चेंज होने लगेगी, ठीक है। तो it can be changed by changing L और सी।
अब आर तो इसके फॉर्मूले में आ नहीं रहा, हमने देखा कि आर हम इसका आर का कोई रोल नहीं है इसके एफ नॉट को डिराइव करने में, ठीक है। तो R plays no role in determining F naught, although R can limit maximum current at resonance. हमने देख लिया आर क्या कर सकता है, सिर्फ आर मैक्सिमम करंट की वैल्यू को चेंज कर सकता है, या तो उसकी बढ़ा सकता है या फिर डिक्रीज कर सकता है, वो भी मैक्सिमम पीक वैल्यू की, ठीक है। वैल्यू वो होता क्या होता था, ई नॉट बाई आर होता था, तो मैं इस मैक्सिमम वैल्यू को चेंज कर सकता हूँ आर की हेल्प से, ठीक है। एक और चीज हमने देख लिया, एट रेजोनेंस इंपिडेंस क्या होता है, जेड, जेड हो जाता है मिनिमम, हमने पीछे देखा जो कि होता है जेड इक्वल्स टू आर, और करंट वहां पर क्या होता है मैक्सिमम, ठीक है, जो कि होता है E naught by R. Circuit behave as purely resistive circuit, ये नोट करने वाला पॉइंट जैसे हमने पिछला पढ़ लिया, ठीक है। अब, अब एक और चीज देख लेते हैं कि रेजोनेंस कंडीशन पे पावर कितना होगा। एट रेजोनेंस पावर क्या होगा, पावर का फॉर्मूला याद करो, पावर होता था V R M S I R M S I R M S, ठीक है, इंटू कॉस फाई। अब बताओ फाई कितना आया था हमारा, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट की तरह बिहेव कर रहा है LCR at resonance condition, तो फाई कितना है, जीरो है, तो पावर हो जाएगा हमारा V R M S dot I R M S dot cos zero कितना होता है, कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है वन, तो मतलब कॉस जीरो की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है, मतलब पावर जो हो रहा है वो हमारा मैक्सिमम हो रहा है, पावर कितना आ रहा है मैक्सिमम आ रहा है, कितना, इसको V naught by root two लिख लो into V naught I naught by root two लिख लो, ठीक है, तो कितना आ जाएगा V naught square by two, ठीक है। अभी आप तो इसको ये भी लिख सकते हो, मैं क्या लिख सकता हूँ, we not को क्या लिख सकता हूँ, आई नॉट, क्योंकि प्योरली रेजिस्टिव सर्किट में अब we not को मैं क्या लिख सकता हूँ, आई नॉट इंटू आर लिख सकता हूँ, तो आई नॉट स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर। अच्छा नीचे टू आर भी आ रहा है, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, नहीं नहीं कुछ नहीं, यहाँ क्या हो जाएगा I naught square R square by two हो जाएगा। क्लियर है इतना? यहाँ पर एक मिस्टेक कर दी मैंने, ये we not ही ले लिया, ये आई नॉट है, ये क्या आई नॉट है, ठीक है, तो ये गलत हो गया यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा V naught I naught upon two हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखो we not की वैल्यू क्या हो जाएगी, I naught into R into I naught upon two, तो कितना हो जाएगा I naught square R upon two. ये आई नॉट आई नॉट है क्या, रेजोनेंस कंडीशन पे आई नॉट तो होता है मैक्सिमम, तो ये आई नॉट मैक्स भी लिख सकते हो, क्या लिख लोगे आई नॉट मैक्स का whole square R by two. Clear है इतना? तो ये हो जाएगा हमारा पावर जो कि, जो कि मैक्सिमम आता है इस कंडीशन में।